नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने learning platform StudY AddicteD Academy में। इस वीडियो में पार्ट फाइव और लास्ट पार्ट जो है डिस्कस करेंगे advent of the Europeans in India. तो थर्ड चैप्टर इसमें हम जो है कंप्लीट कर लेंगे अपनी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का फ्रॉम स्पेक्ट्रम। तो ये जो है स्पेशली प्रिपेयर्ड लेक्चर सीरीज है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की, जिसमें मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री हम स्पेक्ट्रम से कवर कर रहे हैं, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण बुक है for UPSC as well as state PCS examinations. और इसके साथ साथ मैं कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी इन डेप्थ भी जो है आपको जो है चीज़ें प्रोवाइड करता हूँ जो आपको बुक में अवेलेबल नहीं होती हैं, पर जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है और जहाँ से पहले क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो उन चीज़ों को इसमें हम, इसमें जो है हमारे द्वारा कवर किया जाता है। एक चीज़ जो मैं आपको हर लेक्चर में बताता हूँ ये है कि अराइवल का आपने ध्यान रखना। सबसे पहले पोर्तुगीज आए थे चौदह सौ अट्ठानवे में, वास्को डी गामा मई चौदह सौ अट्ठानवे में कैलिकट कोझिकोड जो प्रेजेंट डे है केरला में वहाँ पर ही पहुंचे थे। उसका डच पंद्रह सौ छियानवे में, ब्रिटिशर्स सोलह सौ आठ में, डेनिश सोलह सौ सोलह में और फ्रेंच सोलह सौ चौंसठ में। फॉर्मेशन ऑफ कंपनी की अगर बात करें तो पोर्तुगीज की जो ईस्ट इंडिया कंपनी पंद्रह सौ दो में बन गई थी, उसके बाद ब्रिटिशर्स की पंद्रह सौ निन्यानवे में, उसके बाद नीदरलैंड्स की सोलह सौ दो में, डेनिश की सोलह सौ सोलह में और फ्रेंच की सोलह सौ चौंसठ में। थोड़ा सा क्रोनोलॉजी भी आपने ध्यान में रखनी है। तो formative years of the East India Company, तो ये इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी हम बात कर रहे हैं, तो जहां पर भी हम जनरल ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करेंगे, वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करेंगे। तो सोलह सौ में देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी जो है स्टेब्लिश हुई थी, पंद्रह सौ निन्यानवे में ऐसी स्टेब्लिश हो गई थी। आ, कुछ हिस्टोरियंस का इसमें है विवाद, लेकिन ऑनलाइन अगर आप देखेंगे तो ये जो है पंद्रह सौ निन्यानवे में आपकी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बन गई थी। तो आपने थोड़ा सा ध्यान रखना कि पंद्रह सौ निन्यानवे में जो है आपकी ईस्ट इंडिया कंपनी जो है फॉर्म हो गई थी, लेकिन देखिए जो ऑफिशियल जो इसकी फॉर्मेशन हुई वो इसकी इकतीस दिसंबर सोलह सौ को ही, जब जो क्यून जो थी उनके द्वारा जब जो है इनको जो है चार्टर जो इशू किया, उससे इसकी एक ऑफिशियल जो है फॉर्मेशन जो है मानी जाती है। तो दोनों ही डेट्स आपने ध्यान में रख लेनी है, लेकिन ऑफिशियल आपने ध्यान सोलह सौ आपका इसमें रहेगा। फिर सोलह सौ नौ में क्या होता है कि विलियम हॉकिंग्स अराइव्ड होते हैं एट the जहांगीर कोर्ट, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। सोलह सौ ग्यारह में Captain Middleton obtained the permission of the Mughal governor of Surat to trade there. sixteen thirteen में परमानेंट फैक्ट्री जो ईस्ट इंडिया कंपनी की जो एस्टेब्लिश होती है सूरत में, तो ये आपने ध्यान रखना पहली फैक्ट्री जो ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत में जो सूरत में सेटअप की जाती है। उसके बाद Sir Thomas Roe the ambassador of King James one, ये अराइव्ड होते हैं जहांगीर कोर्ट में, और सोलह सौ अठारह में एम्बेसडर जो सक्सीड होते हैं obtaining two farmans, one each from the emperor and Prince Khurram, conferring free trade with exception from the inland tolls. सोलह सौ सोलह में क्या होता है कि कंपनी के द्वारा जो है अपनी फर्स्ट फैक्ट्री साउथ में और सेकंड फैक्ट्री इंडिया में जो मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में सेटअप की जाती है। सोलह सौ बत्तीस में company got the golden farman from the Sultan of Golconda which ensure safety and prosperity of the trade. सोलह सौ तैंतीस में क्या होता है, company establishes first factory in East India and third factory in India in Hariharpur UP and Balasore Odisha. सोलह सौ उनतालीस में कहता है company got the lease of Madras from a local king. Sixteen fifty one company was given permission to trade at Hooghly Bengal. Sixteen sixty two the British King Charles second was given Bombay as a dowry for marrying the Portuguese princess Catherine.
सिक्सटीन सिक्सटी में Aurangzeb give the English farman to trade in Bengal. 1691 the company got the imperial order to continue the trade in Bengal in lieu of payment of 3000 a year. और 1770 मुगल एम्परर जो फर्रुखसियार जो है इशू करता है फरमान, इसको बोला जाता है Magna Carta of the company, giving the company large number of trade concessions. तो ये थोड़ा सा आपने डेट्स में कंफ्यूजन होना है, पंद्रह सौ निन्यानवे में ही आपकी फाउंडेशन रख दी गई थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, लेकिन ऑफिशियल जो है इकतीस दिसंबर सोलह सौ को जब चार्टर जो है क्वीन के द्वारा जो है क्वीन एलिजाबेथ के द्वारा जो है इनको दिया गया, वहाँ से ऑफिशियल माना जाता है कि ये कंपनी वहाँ से फॉर्म हो गई थी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने फ़र्स्ट कार्नेटिक वार तक जो डिस्कस कर लिया था, अब हम जो है डिस्कस करेंगे सेकंड कार्नेटिक वार जो कि 1749 टू 54 हुआ। तो हर लेक्चर में आप, मैं आपको बार बार बताता हूँ कि जो कोरमंडल कोस्ट वाला जो एरिया था और इसके जो हिंटरलैंड वाले जो एरिया थे इनको कार्नेटिक बोलते हैं, जो कि हमारी ईस्टर्न कोस्ट है। तो इसमें आपके तमिलनाडु प्रेजेंट आंध्र प्रदेश जो है इसमें कवर होते हैं। तो फ़र्स्ट कार्नेटिक वार कब से कब तक होता है? 1740 टू 48 और दूसरा कब? 1749 टू 54। तो देखिए अगर बैकग्राउंड की अगर हम इसमें बात करते हैं सेकंड कार्नेटिक वार की, तो देखिए जो बैकग्राउंड है सेकंड कार्नेटिक वार का, ये जो जो राइवलरी जो थी, जो दुश्मनी जो इनकी भारत में जो है पैदा हुई थी फ्रेंच और इंग्लिश के बीच में, ये एक बहुत बड़ा कारण था। डुप्लेक्स देखिए आपके गवर्नर थे फ्रेंच के, इनके द्वारा देखिए सक्सेसफुली लेड किया गया था फ्रेंच फोर्सेज को इन फ़र्स्ट कार्नेटिक वार। अब ये क्या चाहते थे फ़र्स्ट कार्नेटिक वार के बाद की ये जो है अपनी जो पावर है, अपनी जो शक्ति है, इसको बढ़ाना चाहते थे। इसके एज वेल एज इनका जो राजनीतिक जो इन्फ्लुएंस है, प्रभुत्व है, उसको भी ये जो है दक्षिणी भारत में, साउथर्न इंडिया में बढ़ाना चाहते थे। तो इसके लिए क्या करते थे, इंटरफेयर कर, करते थे जो डायनेस्टिक जो डिस्प्यूट जो रहते थे लोकल रूलर्स के, <clears throat> ताकि इंग्लिश को जो डिफीट जो डिफीट कर सकते। तो डायनेस्टिक डिस्प्यूट का मतलब जैसे आ, कोई राजा है तो आगे कौन सा राजा, कौन सा जो है उस राजा के बाद जो है राजा बनेगा, उनका बेटा बनेगा या कोई और बनेगा। तो इस तरह के जो डायनेस्टिक जो डिस्प्यूट्स होते थे, कुल संबंधी जो डिस्प्यूट होते थे या उत्तराधिकार संबंधित जो डिस्प्यूट होते थे, विवाद होते थे, उनमें इन्होंने इंटरफेयर करना शुरू कर दिया था। और देखिए इसका इमीडिएट कॉज क्या हुआ, अपॉर्चुनिटी जो है इनको प्रोवाइड होगी by the death of Nizam ul Mulk. तो निजाम उल मुल्क जो है फाउंडर थे आपके इंडिपेंडेंट किंगडम ऑफ़ हैदराबाद, तो इनकी सतारह सौ अड़तालीस में जो डेथ हो जाती है। इसके साथ साथ जो है रिलीज कर दिया जाता है चंदा साहिब को, और चंदा साहिब जो आपके <clears throat> सन इन लॉ थे दोस्त अली के नवाब कार्नेटिक। तो ये आपने ध्यान रखनी है चीज़ें। चंदा साहिब उस दौरान रिलीज हो जाते हैं और ये जो है आपके दामाद थे दोस्त अली के, और दोस्त अली कौन थे आपके नवाब ऑफ़ कार्नेटिक। तो कार्नेटिक मैंने आपको भी बताया जो कोरमंडल कोस्ट है या तमिलनाडु आंध्र प्रदेश की जो कोस्ट है उसको हम कार्नेटिक रीजन बोल देते हैं। तो दोस्त अली के जो नवा जो दामाद थे चंदा साहिब वो रिलीज हो जाते हैं। इसके साथ निजाम उल मुल्क जो कि फाउंडर थे इंडिपेंडेंट किंगडम ऑफ़ हैदराबाद, इनकी जो डेथ हो जाती है। तो रिलीज कौन करते हैं इनको? रिलीज जो चंदा साहिब को जो मराठास कर देते हैं सतारह सौ अड़तालीस में इनको। तो दो चीजें आप ध्यान रखिए, सतारह सौ अड़तालीस में एक चीज क्या होगी कि निजामुल मुल्क जो कि फाउंडर थे इंडिपेंडेंट किंगडम ऑफ़ हैदराबाद, इनकी मृत्यु हो जाती है। और दूसरा क्या हो जाता है कि चंदा साहिब को जो मराठास रिलीज कर देते हैं। और चंदा साहिब कौन थे आपके, ये जो आपके दामाद थे दोस्त अली के, और जो कि नवाब थे कर्नाटक के।
इसके साथ साथ accession of Nasir Jung son of the Nizam to the throne of the Hyderabad. तो देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देखिए जब डेथ हो जाती है आपकी निज़ाम उल मुल्क की तो इसके बाद क्या होता है कि जो नजीर जंग है, नाजिर जंग जो है, जो कि जो है पुत्र थे आपके, बेटे थे आपके निज़ाम के, निज़ाम उल मुल्क के, ये जो है राजा बन जाते हैं। और इसको देखिए मुजफ्फर जंग जो है अपोज करते हैं। तो मुजफ्फर जंग के द्वारा इसका क्या किया जाता है, विरोध किया जाता है। मुजफ्फर जंग कौन होते हैं? ये ग्रैंडसन होते हैं ऑफ़ the नवाब के, यानी कि नवाब के जो पोते थे ये मुजफ्फर जंग थे। तो ये जो इनके पोते थे मुजफ्फर जंग, ये जो है नाजिर जंग का जो है विरोध करते हैं कि ये राजा नहीं बनने चाहिए। और ये खुद क्लेम करते हैं कि जो थ्रोन है, जो सिंहासन है, उस पर जो है मेरा हक है और ये हक मुझे जो है मुगल एम्परर के द्वारा जो है दिया गया है और मुझे जो है मुगल एम्परर के द्वारा ही गवर्नर ऑफ़ कर्नाटक जो अपॉइंट किया गया है। और देखिए कर्नाटक में क्या होता है कि जो अपॉइंटमेंट जो होती है अनवरुद्दीन खान, तो कर्नाटक में अनवरुद्दीन खान जो है नवाब बन जाते हैं, जिसे चांदा साहिब जो है क्या हो जाते हैं, गुस्से हो जाते हैं, क्योंकि कर्नाटक में चंदा साहिब जो है राजा बनना चाहते थे। और जो आपके हैदराबाद है यहाँ पर आपके मुजफ्फर जंग जो राजा बनना चाहते थे। और सबसे बड़ी बात यह है कि फ्रेंच के द्वारा जो है सपोर्ट किया गया क्लेम ऑफ़ मुजफ्फर जंग। तो मुजफ्फर जंग और चंदा साहिब, तो मुजफ्फर जंग का जो है हैदराबाद के थ्रोन के लिए क्लेम और चंदा साहिब का कर्नाटक के थ्रोन के लिए क्लेम जो है फ्रेंच के द्वारा जो सपोर्ट किया गया। यानी हैदराबाद डेक्कन वाले रीजन में आता तो मुजफ्फर जंग को डेक्कन में और कर्नाटक में चंदा साहिब उन्होंने सपोर्ट किया। जबकि इंग्लिश जो साइडेड है ये बोलती थी कि जो राजा बन चुके हैं नजीर जंग और अनवरुद्दीन कर्नाटक में, नजीर जंग कहाँ पर बन गए थे? हैदराबाद में। और आपके अनवरुद्दीन कहाँ पर थे? कर्नाटक में। तो ये देखिए इनको सपोर्ट करते थे। अब देखिए युद्ध के दौरान क्या होता है, तो देखिए नेचुरल सी बात है कि जब दोनों साइड अपोजिट थी तो युद्ध होना ही था। तो युद्ध में क्या होता है, जो कंबाइंड जो आर्मीज होती है किस किस की, मुजफ्फर जंग की, चंदा साहिब की और फ्रेंच की। तो अब देखिए सीधी बात है कि मुजफ्फर जंग जो है चंदा साहिब हो गए और फ्रेंच हो गए, ये एक साथ थे। तो इनकी जो कंबाइंड जो आर्मी थी मिलकर जो इनकी जो सेनाएँ जो आपसे मिल गई थी, तो इनकी जो कंबाइंड जो सेनाएँ थी उन्होंने क्या किया, उन्हें डिफीट कर दिया अनवरुद्दीन खान को at the battle of Ambur. तो कौन सा बैटल हुआ? बैटल ऑफ़ अंबूर हुआ नियर बेलोर इन 1749। तो सतारह सौ उनचास में ये अंबर का युद्ध हुआ और इसमें इन्होंने क्या कर दिया, हरा भी दिया और मार भी दिया अनवरुद्दीन को। तो अनवरुद्दीन कौन थे, मैंने पिछली स्लाइड में आपको बताया, अनवरुद्दीन जो है आपके कर्नाटक के राजा बन गए थे। किसके बाद? दोस्त अली की के बाद जो है ये अनवरुद्दीन जो है कर्नाटक के जो है राजा बने थे। तो अब इनको भी इनको द्वारा मार दिया गया। इसके साथ साथ मुजफ्फर जंग जो है सूबेदार बन गए दक्कन के और डुप्लेक्स को जो अपॉइंट कर दिया गया governor of the all the Mughal territories south of the river Krishna. तो जो भी मुगल की जो टेरिटरीज थी south of the river Krishna, उसके लिए इनको जो है गवर्नर जो है अपॉइंट कर दिया गया डुप्लेक्स को। अब देखिए इसके साथ साथ जो है त्रिचिनोपोली जो एरिया था वहाँ पर जो है फ्रेंच फेल्ड हुए to provide an effective assistant to Muhammad Ali.
तो त्रिचिनोपोली आपने ध्यान रखना तमिलनाडु में सिटी है। तो क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स जो है फील्ड हो गए, इनको एक इफेक्टिव असिस्टेंट प्रोवाइड कराने को मोहम्मद अली को। आ, मैंने शायद पहले फ्रेंच बोलते होगा, फ्रेंच नहीं, आपके जो ब्रिटिशर्स जो थे ये जो है इफेक्टिव असिस्टेंट प्रोवाइड नहीं करा पाए मोहम्मद अली को त्रिचिनोपोली में तमिलनाडु में। तो इस बार देखिए जो रॉबर्ट क्लाइव जो थे, जो कि गवर्नर थे ब्रिटिशर्स के, आ, ये उस दौरान एजेंट फैक्टर थे इंग्लिश कंपनी के, इनके द्वारा प्रपोजल दिया गया फॉर the divisionary diversionary, मतलब एक हम डाइवर्जन अटैक करेंगे on the governor of Madras and Saunders. और इनके द्वारा जो है सजेस्ट किया गया कि सडन रेड जो हम आरकोट के ऊपर करेंगे, और आरकोट क्या थी, कैपिटल थी आपकी कर्नाटक की, तो कर्नाटक कैपिटल क्या थी आपकी आरकोट थी, तो हम उसके ऊपर जो अटैक करेंगे। अब देखिए जब आपका नेचुरली अनवरुद्दीन जो है मारे गए, तो यहाँ पर जो है क्लेम कौन कर रहे थे, क्लेम आपके जो है चंदा साहिब कर रहे थे। तो चंदा साहिब जो है नए नवाब बन चुके थे कहाँ के, कर्नाटक के अनवरुद्दीन के मारे जाने के बाद। तो यहाँ पर ये जो बैटल ऑफ अंबुर हुआ, इसके बाद जो है चंदा साहिब जो आपके कर्नाटक के जो है राजा बन चुके थे। तो डुप्लेक्स सॉरी रॉबर्ट क्लाइव ने सजेस्ट किया कि हम एक सडन रेड आरकोट के ऊपर कर देंगे, आरकोट तो राजधानी थी कर्नाटक की, तो इससे क्या होगा कि इस प्रेशर को रिलीव करने के ताकि हम जो प्रेशर हमारे पर बिल्डअप हो गया त्रिचिनोपोली में, उसको हम यहाँ से क्या करेंगे, रिलीव करेंगे। और इसके लिए रीजन रॉबर्ट क्लाइव ने यह दिया कि इस तरह का हम कोई डाइवर डाइवर्टेड अटैक अगर हम करते हैं, हमला करते हैं, तो ऐसे इवेंट में क्या होगा, जो चंदा जो साहिब है ये अपनी कैपिटल को सेव करने के लिए जो है उस तरफ जो है जाएंगे। तो अगस्त चार सौ इक्यावन में क्या हुआ, आ, सिर्फ और सिर्फ 210 आ, जो है मैन की फोर्स के साथ ही, सेना के साथ 210 जवानों की सेना के साथ जो है रॉबर्ट क्लाइव ने क्या कर दिया, अटैक कर दिया और कैप्चर कर दिया आरकोट को। तो आरकोट क्या थी आपकी कैपिटल थी कर्नाटक की। तो ये आप मैप देख रहे हैं कर्नाटक का, और यहाँ पर ये आपको आरकोट देखने को मिलेगा, it is the capital of Carnatic at that time. तो देखिए रॉबर्ट क्लाइव का ये मानना था कि हम क्या करेंगे, एक डाइवर्टेड अटैक करते हैं। आ, तो डाइवर्टेड अटैक में क्या होगा, अब देखिए यहाँ पर आपकी त्रिचिनोपल्ली थी, तो यहाँ पर ये अपनी पोजीशन को नहीं बचा पाए थे ब्रिटिशर्स और मोहम्मद अली को हेल्प नहीं कर पाए थे, तो यहाँ पर भी इनकी पोजीशन जो है वीक हो गई थी। तो इस प्रेशर को रिलीव करने के लिए रॉबर्ट क्लाइव ने सोचा कि हम एक डाइवर्टेड अटैक कर देते हैं। कहाँ पर, आरकोट के ऊपर। आरकोट क्या थी, राजधानी थी। तो नेचुरली अब चंदा साहिब जो है कर्नाटक के जो है राजा थे, तो अपनी कैपिटल को बचाना हर एक राजा की जो है प्रेफरेंस होती है। तो इनके द्वारा क्या कर दिया गया, आरकोट के ऊपर जो अटैक कर दिया गया और इसे कैप्चर कर दिया गया। सिर्फ और सिर्फ 210 जवानों की ही सेना लेके ये गए थे। और जैसे कि उम्मीद थी, चंदा साहिब जो है जल्दबाजी में जो है क्या हो गए, अपनी जो कैपिटल की तरफ जो है चार हजार लोगों की जो है सेना, चार हजार जवानों की सेना लेके जो आगे त्रिचिनोपोली से, तो त्रिचिनोपोली पे चंदा साहिब तैनात थे, तो वहां से ये एकदम अपनी पोजीशन छोड़ के चार हजार जवानों की सेना लेके त्रिचिनोपोली को छोड़ के कहाँ आ गए, ये आरकोट में आ गए। कहाँ पर आए, आरकोट में अपनी कैपिटल को सेव करने के लिए आगे। लेकिन ये देखिए अपने जो किले थे आरकोट में, उनको लेने में जो है सक्षम नहीं हो पाए तिरपन दिनों तक। तिरपन दिनों तक ये वहां पर उलझते रहे, जबकि रॉबर्ट क्लाइव की कितनी सेना थी, 210 जवानों की सेना थी, जबकि दो, दो सौ दस के ऊपर अब जो है चार हजार लड़ रहे हैं।
तो नुकसान किसका हो रहा है? तिरपन दिन तक करके इनको रोक रोक पा रहे हैं तो नेचुरली चंदा साहिब का नुकसान हो रहा है। तो सितंबर तेईस से चौदह नवंबर तक की ये घटना रही सतारह सौ उनचास की। अब देखिए इसके बाद क्या होता है, Mysore, Tanjore and the Maratha chief Murari Rao came to aid the Trichinopoly. अब त्रिचिनोपॉली में पोजीशन वीक हो गई आपकी फ्रेंच की, तो इनकी हेल्प करने के लिए मैसूर, तंजोर और मराठा चीफ और मुरारी राव जो है इनकी हेल्प करने के लिए आगे। इसके साथ साथ क्लाइव और स्ट्रिंगर लॉरेंस की भी जो हेल्प करने आए, ये जो एक मेडिएशन का काम करने आए थे। तो इसमें क्या डिसाइड किया गया कि जो त्रिचिनोपॉली है इसको रिलीव कीजिए आप, इसकी जो सीज है जो आपने इसको जो है अपने कब्जे में देखा है इसको छोड़िए। वाइल जो जनरल लॉ ऑफ फ्रांस थे with Chanda Sahib remained cooped up in the island of Srirangam, और इनको भी फोर्स किया गया कि आप सरेंडर कर दीजिए इन जून सतारह सौ बावन में, जब मोहम्मद अली को जो एग्जीक्यूटिव का, जब जो मोहम्मद अली के द्वारा एग्जीक्यूटिव कर दिया गया चंदा साहिब को, the British failing to interfere. तो देखिए मोहम्मद अली जो थे, जो कि जो कि त्रिचिनोपोली के क्या था आपके नवाब थे, आ, तो इनके द्वारा क्या कर दिया गया, चंदा साहिब को क्या कर दिया गया, गिरफ्तार करके इनको जो है फांसी के ऊपर चढ़ा दिया गया था। इसमें ब्रिटिशर्स द्वारा किसी प्रकार का जो है इंटरफेयर नहीं किया गया। तो देखिए फ्रेंच के लिए लगभग सेटबैक ही था, एक काफी उलझा हुआ ये युद्ध था। तो जो फ्रेंच जो अथॉरिटीज थी फ्रेंच में, ये काफी ज्यादा गुस्सा हो चुकी थी कि काफी ज्यादा फाइनेंशियल लॉस जो है डुप्लेक्स ने जो है करवाया, काफी ज्यादा हमें जो है बजटीय घाटा हुआ, हमारे पैसे और मनी और पावर का काफी ज्यादा जो नुकसान हुआ। तो इन्होंने क्या कर दिया, डुप्लेक्स को सतारह सौ चुरंजा में जो वापस बुला दिया। और गोडे ह्यू जो है सक्सीड हो गए, सक्सीड किया डुप्लेक्स को, तो नए जो गवर्नर जो बने governor general in India French के, वो गोडे ह्यू बने। गोडे ह्यू के द्वारा अडॉप्टेड की गई पॉलिसी ऑफ नेगोशिएशन, यानी वार्तालाप की पॉलिसी इन्होंने जो है इंग्लिश के प्रति जो अपनाई, और इनके साथ जो है एक ट्रीटी भी, एक संधि भी इनके द्वारा जो कंक्लूड की गई। तो ये जो संधि गोडे ह्यू के द्वारा इंग्लिश के साथ कंक्लूड की गई, इसमें ये बोला गया कि इंग्लिश और फ्रेंच जो है इंटरफेयर नहीं करेंगे in the quarrels of native prince. तो नेटिव प्रिंस या स्थानीय जो राजकुमार या राजा हैं, इनकी जो भी जो भी लड़ाई होगी उसमें हम इंटरफेयर नहीं करेंगे। और आ, हर एक पार्टी ने जो लेफ्ट कर दी possession of the territories actually occupied by them at the time of treaty. और कुछ एक इतिहासकारों का ये मानना था कि जो फियर था सीरियस रेपरकशंस का इन अमेरिका, इसने भी प्रॉम्प्ट किया, इसने भी उकसाया फ्रेंच को कि अपनी हॉस्टिलिटी जो है भारत में फिलहाल के लिए छोड़ दें, जो भी दुश्मनी के साथ इंग्लिश में चली हुई है उनको छोड़ दें, इसके सीरियस जो रेपरकशंस है परिणाम इनको अमेरिका में देखने को मिल सकते हैं। अब देखिए इसके इम्प्लीकेशन, इसके परिणाम क्या क्या रहे, क्या क्या प्रभाव इसके पड़े। तो देखिए यहाँ से एक चीज़ साफ हो गई कि इंडियन अथॉरिटी जो है, इंडियन अथॉरिटी को अपने हाथों में लेना ये नेसेसरी नहीं रहा अब यूरोपियन सक्सेस के लिए। रेदर देन जो भारत की जो अथॉरिटी थी, जो भारत के राजा रजवाड़े थे, ये डिपेंडेंट हो गए थे यूरोपियन सपोर्ट के ऊपर। मोहम्मद अली जो थे कार्नेटिक में और सलाबत जंग जो थे हैदराबाद में, ये क्लाइंट्स बन चुके थे रेदर देन पैटर्न्स। तो देखिए संरक्षक की बजाय अब ये क्या है, ग्राहक बन चुके थे यूरोपियंस के, यूरोपियन कंपनीज के, स्पेशली ईस्ट इंडिया कंपनी के। तो देखिए राजा को जनरली पैटर्न बोला जाता है, आप कहीं पर देखेंगे भी under the patronage of that ये पेंटिंग्स आपकी, ये तो संरक्षण बोलते हैं, यानी कि उनके संरक्षण में ये चीज हुई, यानी कि राजा को ही पैटर्न जो है बोला जाता है, क्योंकि राजा को संरक्षक भी माना जाता है प्रजा का।
तो संरक्षक की बजाय अब क्या बन चुके थे ये कंपनी जो है यूरोपियंस के जो ग्राहक बन चुके थे। अब तीसरी में बात करेंगे थर्ड कार्नेटिक वार की सतारह सौ से तिरसठ। तो बैकग्राउंड क्या रहा इसमें? तो यूरोप में देखिए क्या हुआ, ऑस्ट्रिया जो है वांटेड टू रिकवर सिल्सिया। तो ऑस्ट्रिया क्या चाहता था कि रिकवर करना चाहता था सिल्सिया को सतारह सौ छप्पन में। तो सेवन ईयर जो बात था सतारह सौ छप्पन से तिरसठ तक ये स्टार्ट हो गया। ब्रिटेन और फ्रांस जो once again on opposite side, तो सेवन ईयर वार जो ये शुरू हो गया, इसमें अगेन ब्रिटेन और फ्रांस जो है अपोजिट साइड में थे। और कहाँ पर यह घटना होती है, ये यूरोप में यह घटना हो रही थी। अगर हम course of war in India में बात करें तो सतारह सौ अठवंजा में क्या हुआ, French army under Count de Lally capture the English fort St David and Vizianagaram in 1758। तो इन्होंने क्या किया, सतारह सौ अठवंजा में फ्रेंच जो आर्मी थी under the Count de Lally, इन्होंने क्या कर दिया, इंग्लिश के जो किले थे एस टी डेविड एंड विजयनगरम जो किले थे इनके साथ अठवंजा में उनको अपने अधीन जो कर लिया। नाउ इंग्लिश जो है काफी ज्यादा जो ऑफेंसिव हो गए और इन्फ्लिक्टेड हो गए, काफी ज्यादा गुस्सा भी हो गया, heavy losses on the French fleet on the admiral the Masulipatam. तो इनके द्वारा क्या किया कि काफी ज्यादा हैवी लॉसेज जो है फ्रेंच की नेवी के ऊपर, इनकी फ्लीट के ऊपर जो है मसूलीपट्टनम में जो है आंध्र प्रदेश में जो पहुंचाया गया, इसकी रिटेलिएशन। अब आगे बहुत ही महत्वपूर्ण जो चीज आती है बैटल ऑफ वेंडीवॉश। तो आपने पहली चीज ये ध्यान रखनी कि बैटल ऑफ वेंडीवॉश किस से रिलेटेड है। बैटल ऑफ वेंडीवॉश हमारे फ्रेंच और ब्रिटिशर से रिलेटेड है, फ्रेंच और इंग्लैंड से रिलेटेड है या फ्रेंच और इंग्लिश से रिलेटेड है, ये बात आपने जरूर याद रखनी है। तो देखिए डिसीजिव जो बैटल जो रहा, परिणामदायक जो युद्ध जो रहा थर्ड कार्नेटिक वार का, तीसरे कार्नेटिक युद्ध का, इसको इंग्लिश ने वन किया ऑन 22 जनवरी सतारह सौ साठ है वेंडीवॉश, और इसको वेंडीवाशी भी बोला जाता है। और ये कहाँ पर ये जगह है, ये आपकी तमिलनाडु में ये जगह है। जनरल इरिकुटे जो थे इंग्लिश के, इन्होंने टोटली जो है क्रश कर दी French army under Count Thomas Arthur de Lally और took Bussy as a prisoner. और बुसी जो थे फ्रेंच की साइड से, इनको इन्होंने जो है प्रिजनर बना के, बंदी बना के ले गए। देखिए पौंडीचेरी को जो है काफी वीरता से गैलेंटली जो है आपके लैली जो है डिफेंड करते रहे आठ महीनों तक, लेकिन बाद में इनको जो है आत्मसमर्पण करना पड़ा अंग्रेजों के अगेंस्ट, इंग्लिश के अगेंस्ट ऑन 16 जनवरी 1761 को। तो with the loss of Gingee and Mahe, French power जो इंडिया में जो रिड्यूस होगी तो इस लोएस्ट। तो Lally after being taken as a prisoner, तो लैली, लैली को प्रिजनर ऑफ वार युद्ध में जो बनाए गए बंदी है उनके रूप में लंदन ले जाया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा। इनको बाद में फ्रांस को रिटर्न कर देते हैं और फ्रांस में क्या करते हैं, इनको पहले बंदी बना लेते हैं और बाद में फांसी पे चढ़ा देते हैं सतारह सौ छियासठ में। अब रिजल्ट एंड सिग्निफिकेंस क्या है, तो थर्ड कार्नेटिक वार जो है काफी ज्यादा डिसीजिव था, परिणामदायक था। तो treaty of peace of Paris, तो इसके बाद देखिए एक ट्रीटी ऑफ पीस जो है आपकी साइन होती है पेरिस सतारह सौ तिरसठ में। ये क्या करती है, जो भी फ्रेंच टेरिटरीज थी भारत में, इनकी जो भूमि थी भारत में, इनको जो है वापस कर देती है। लेकिन क्या हो जाता है कि फ्रेंच का जो पॉलिटिकल जो इन्फ्लुएंस है, जो राजनीतिक जो प्रभुत्व है, वो इसके बाद जो डिसअपियर हो जाता है, गायब हो जाता है। Thereafter the French like their Portuguese and Dutch counterparts in India confined themselves to the small enclaves and to commerce. तो बाद में फ्रेंच, पोर्टुगीज और डच तीनों तीनों अब जो है ब्रिटिशर से आ चुके होते हैं। तो ये अपने आप को छोटे छोटे एनक्लेव जो होते हैं, इनकी छोटी छोटी जो भूमियां होती हैं, वहां पर सिर्फ और सिर्फ जो है कॉमर्स के तौर पे, व्यापार के तौर पे ही अपने आप को जो है सीमित कर लेते हैं। यानी कि एकमात्र जो आ, कंपनी उभर के आती है जो कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस भी करती है, एडमिनिस्ट्रेशन भी अपना सेटअप करती है, वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ही करती है। तो इंग्लिश देखिए become the supreme European power in the Indian subcontinent, क्योंकि ये डच जो है ऑलरेडी जो है डिफीट हो गए थे in the battle of Vidara in 1759। देखिए बैटल ऑफ प्लासी सतारह को जो है यूजुअली रिगार्डेड किया जाता है हिस्टोरियंस को as a decisive event that brought about ultimate British rule over India. However हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं बैटल ऑफ वांडीवाश को सतारह सौ साठ के, क्योंकि विक्ट्री जो थी वेंडी वॉश में, इसने सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को जो है एकमात्र जो है आपकी जो है कंपनी जो है रखा जो इन्फ्लुएंस के साथ, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के साथ। बाकी जितने भी यूरोपियन राइवल्स थे इंडिया में, ये सब के सब जो है इंग्लिश से जो है हार चुके थे। एकमात्र जो थी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी जिसका पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस लगातार जो बढ़ रहा था, इनकी टेरिटरीज लगातार एक्सपेंड हो रही थी। दस ये जो है तैयार हो चुके थे to take over the rule of the entire country. Significantly अगर बात करें तो बैटल ऑफ वांडीवाश जो है इसमें क्या हुआ, अगर हम एक बात करें, एक महत्वपूर्ण बात यह है कि बैटल ऑफ वांडीवाश में जो नेटिव्स जो थे, हमारे स्थानीय जो लोग थे, देखिए फ्रेंच आर्मी लड़ी और ब्रिटिश आर्मी लड़ी या इंग्लिश आर्मी लड़ी हम बोल सकते हैं। तो फ्रेंच में भी नेटिव ही लोगों को इन्होंने भर्ती किया था अपनी मिलिट्री में, स्थानीय लोगों को भर्ती किया था अपनी मिलिट्री में, और ब्रिटिशर्स ने भी स्थानीय ही लोगों को जो है भर्ती किया था अपनी मिलिट्री में। तो दोनों ही आपस में लड़ रहे थे, यानी कि स्थानीय लोग भी आपस में लड़ रहे थे, यानी कि किसी भी प्रकार की सेंस ऑफ जियोपॉलिटिक्स नहीं थी। जो वैश्विक जो राजनीति है उसकी कोई इनको जानकारी नहीं थी, उसके प्रति कोई सेंस नहीं थी उस दौरान, और नेशनलिज्म की फीलिंग भी नहीं थी, राष्ट्रवाद की भी कोई भी फीलिंग नहीं थी कि एक अखंड भारत हमने बनाना है। तो इस चीज़ हम लड़ रहे हैं। अब देखिए causes of the English success and French failure, तो क्या क्या कारण थे जिस कारण जो है इंग्लिश की सक्सेस हुई और फ्रेंच की जो फेलियर हुई। तो आप ध्यान रखना, इंग्लिश जो कंपनी थी एक प्राइवेट एंटरप्राइज थी, एक जो है निजी जो है कंपनी थी, और इससे क्या होता था, इनमें एक एंथुसियाज्म और सेल्फ कॉन्फिडेंस इनमें आता था और काफी लेस गवर्नमेंट कंट्रोल जो है इनके ऊपर रहता था, यानी कि इनको हर एक चीज के लिए जो है अपनी सरकार की परमिशन नहीं लेना पड़ती थी, ऑटोनॉमस से अपने डिसीजन जो है आजादी से ले सकते थे। लेकिन फ्रेंच जो कंपनी थी ये क्या थी, स्टेट ओन एक कंपनी थी, इनको हर एक कार्य के लिए जो अपने जो वहाँ के राजा की जो परमिशन लेना पड़ती थी, हर एक चीज को तो वहाँ से अप्रूव कराना पड़ता था, जो कि काफी लंबी प्रोसेस थी जिसमें काफी ज्यादा जो उसमें लग जाता था और काफी ज्यादा इंटरफेरेंस जो है हमारी स्टेट की जो है इस कंपनी में थी। तो डिसीजन मेकिंग इनकी काफी ज्यादा स्लो थी। एक बहुत बड़ा कारण ये जो है ब्रिटिश सक्सेस का बना और फ्रेंच फेलियर का बना। इसके साथ साथ जो इंग्लिश जो नेवी थी, जो इनकी नौसेना थी, वो काफी ज्यादा सुपीरियर थी फ्रेंच नेवी के मुकाबले। दूसरा, इंग्लिश जो है तीन इंपॉर्टेंट प्लेसेस को हेल्ड करते थे, उसमें से कोलकाता, बॉम्बे और मद्रास, जबकि फ्रेंच के पास सिर्फ सिर्फ एक था आपका पौंडीचेरी। उसके बाद अगर हम बात करें तो French subordinated their commercial interest to the territorial ambition. अब देखिए टेरिटोरियल एम्बिशन यानी कि भूमि की लालच में या अपनी टेरिटरी को बढ़ाने के चक्कर में फ्रेंच क्या कर देते थे, कई बार अपने कमर्शियल इंटरेस्ट को भी पीछे छोड़ देते थे। लेकिन ब्रिटिशर्स की एक खास बात यह कि ये जितने मर्जी।